विराट कुली फाइनली अपना बदला ले लेते हैं जी आंग आइस तो आपको पता ही हुगा कि विराट कुली ने साउथ उरिका के खिलाफ सेंचुरी मारी थी और इनकी सेंचुरी के बाद फोर्मर पाकिस्तान प्लेयर मुहमद अफीज कहते हैं विराट कुली के पास 49 सेंचुरी हो चुकी हैं और उनकी जो उनसी लाष्ट इनिंग थी साउथ उरिका वाली वो काफी मुश्किल पिछ में आई थी इस इनिंग के चलते हैं इंडिया ने साउथ उरिका को दोसों से भी जाद अरणों से हराया और आप जो कोली को सेलफिश बोल रहे हो यह एकदम बगवास है अब इनकी इस वोर्निंग से भी हफीज नहीं माने उरिनों ने अपनी तगडी बेस्ती करवाई ली तो आपको पता ही होगा की कल इंगलेंड वसी नीदरलेंड का मैच था इस मैच में बेंश्टोक्स भी सेंचूरी मार देते हैं फिर मोहमद हफीज करते किया ना है कि वो बेंश्टोक्स को बदाई देने के लिए एक ट्वीट करते हैं गुट अंडर बेंश्टोक्स आपने अंडर प्रेशर एक अच्छी इनिंग खेली आपकी स्पारी में हमें दिख राता कि आप अग्रैसिव इंटेंट से खेल रहे हैं आगे नोंने लिख दिया ये है एक्जमपल सेल्फिश और सेल्फलेस अप्रोच का तो नोंने अपने इस ट्वीट से फिर से विराट कुली क्तर विशारा किया और ये दिखाने की कोशिश की जो उनसी बैंश्टोक्स वाल इनिंग है वो सेल्फलेस वाल इनिंग है और विराट कुली को भी ऐसी अप्रोच से खेलना चाहिए और साथ में इनोंने माइकल वोन को मैंशन कर दिया फिर माइकल वोन उसी वक्त इनकी तगड़ी बेचती करते हैं और कहते हैं हफीज बाई जो उनसी बैंश्टोक्स वाल इनिंग है वो अच्छी है लेकिन जो उनसी विराट कुली वाल इनिंग है वो कोल करता है में बैटर पेस अडेक के सामने आई थी इसके बाद ये एक ओर ट्वीट करते हैं और एक फोटो भी शेयर करते हैं जिसमें विराट कुली ने मुम्मद अफीज को बोल्ड किया था ये गटना है 2012 की और ये लिखते है कुछ यादा रहे है हफीज जो विराट कुली ने तुम को बोल्ड कर दिया था और आज माइकल वर इन पर एक ओर ट्वीट शेयर करते हैं जानने इस पहले आरम 500 सब्सक्राइबर के काफी करीब है तो प्लिज सब्सक्राइब कर दो और अब ही इसका एक वीडियो शेयर करते हैं जिसमें विराट कुली ने उन्हें बोल्ड किया था तो भाई इनकी तो गजव की बेजती हुई वीडियो चे लगे तो वीडियो को लाइक करें और इस वोड़ इंपर्टन वीडियो के लिए चैनलों को जू सब्क्राइब करे गज़ झालों को लागे खाज़ चैनलों को जुआ है